हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से आपके अपने चैनल Har din technical पर। आशा करता हूँ आप लोग अच्छे ही होंगे।
है शाम भी खूब है पास महबूब है जिंदगी के लिए और क्या चाहिए।
दोस्तों, इसमें हम लोग आज देखेंगे, आप शॉर्ट वीडियो में अभी तक देख चुके होंगे इस ड्राइवर बोर्ड को, जो कि pbt 501 मॉडल आता है हमारा, और यहाँ वायर लगा हुआ है, इसकी वजह से नहीं दिख रहा होगा। अब आप यहाँ देख सकते हैं कि pbt 501 लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ हम wiring details देखने वाले थे इसकी, और बहुत ज़्यादा वीडियो लंबा नहीं होगा ये, क्योंकि मैं टेस्ट कर चुका हूँ, जैसा आप देख चुके हैं। तो इसकी साउंड आप सुन ही चुके हैं, और साउंड को ज़्यादा देर नहीं चला सकते। तो यहाँ देखिए, हमने वही अरेंजमेंट किया है कि एक हमारा जो बावन सौ यहाँ लगे होते हैं, तो मैंने यहाँ दोनों ही बावन सौ लगा दिए हैं। तो मैं कोशिश करता हूँ दिखाने की। देखिए, एक बावन सौ ये है हमारा और दूसरा बावन सौ ये लगा हुआ है। तो सही से दिख जाए इसके लिए ऐसे दिखाता हूँ मैं। तो अब शायद आपको सही से दिख रहा होगा कि हमारा बावन सौ लगा हुआ है और इधर वाला भी बावन सौ लगा हुआ है, ठीक है। तो, तो ये दो हो गए। अब बीच में आपने देखी होगी एक रेजिस्टेंस हमारी लगी रहती है बड़ी सी, तो बहुत बड़ी तो नहीं थी मेरे पास, तो ये छोटी लगा दी उसकी जगह। तो ये सारे कनेक्शन का अरेंजमेंट हो गया है, और यहाँ वायर की डिटेल्स भी देख लेते हैं एक बार। तो देखिए, ये जो माइनस है वो हमारा यहाँ कैपेसिटर से आया हुआ है। तो कैपेसिटर को देखिए, हमने यहाँ वाइट ग्राउंड है हमारा, और ये माइनस सिरा है हमारा ब्लू वाला, जो कि माइनस पट्टी की तरफ लगा है, और ये एक पॉजिटिव है हमारी लाइन। तो ये इस तरह से लगी हुई है, ठीक है। तो ये यहाँ देख लेते हैं, और इसके बाद से हम देखते हैं कि हमारा वही, देखिए ये माइनस सिरा है हमारा जो कि यहाँ लगा हुआ है, और उसके जस्ट नीचे बेस होता है माइनस का ही, ठीक है। तो ये आप देख लीजिए, और इसके जस्ट नीचे वाली फीडबैक लाइन है हमारी। तो फीडबैक के साथ में हमने यहाँ पे एक वायर जोड़ रखा है, जो कि हमारा ये पट्टी वाला वायर है, जो कि रेड पट्टी इस पे बनी हुई है, दरअसल हट गया अभी करते पे, तो ये यहाँ जुड़ जाएगा इस तरह से। अब इसको हट जाने दीजिए, क्योंकि ये सिरा जो है हमारा, तो इसको अगर ट्रेस किया जाए तो देखिए ये जाएगा हमारा कहाँ, इस रेजिस्टेंस के दोनों के सिरे पे यहाँ लगता है आके, ये वही है पट्टी वाला ब्लैक और रेड। तो यहाँ आप समझ जाएंगे कहाँ लगेगा, ठीक है।
तो ये था आज का वीडियो, मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, अपना ख्याल रखिए।
इस चीज़ को देखने के बाद में आगे देखते हैं। आगे हमारा देखिए ग्राउंड जो होता है तो वो आपके पास इसमें कैपेसिटर लगा होगा बोर्ड में, वहाँ सबसे बड़ा ट्रैक आपको जो दिखेगा यहाँ पे, तो ये हमारा ग्राउंड का सिरा होता है, इस तरह से होके यहाँ तक आता है। तो इसी पे हमारा ये माइनस का वायर लगा हुआ है, ठीक है। माइनस हो गया। पॉजिटिव सप्लाई जो है हमारी वो सबसे इधर नीचे लास्ट वाले सिरे पे लगती है। मैं एक बार और इसे वो कर लेता हूँ फोकस। तो ये सब करने के बाद तो ये देखिए यहाँ हमारा पॉजिटिव हो जाता है और उसका बेस यहीं से हो जाता है। अब ये दो वायर आपको जो दिख रहे हैं यहाँ लगे हुए हैं, यहाँ पे एक टर्मिनल बना हुआ है। तो ये दो वायर हमारे जो सीधे आए हैं तो देखिए कहाँ आए हैं। एक तो हमारा इस रेजिस्टेंस के पॉइंट से लग जाता है आके, जो कि हमारे यहाँ एमीटर से लगा हुआ है। ये हमारा पॉजिटिव साइड का जो है वो ट्रांजिस्टर है, क्योंकि इस पर रेड वायर आया हुआ है। तो देखिए रेड वायर हमारा ये यहाँ लगा हुआ है, ठीक है। तो इसकी रेजिस्टेंस के साइड से ये वाला इस तरह से लग जाएगा और दूसरा वाला जो ग्रीन है इसी में से वो इसके कलेक्टर से लगा हुआ है दूसरे वाले के, तो वो यहाँ ग्रीन वाला इस तरह से लग जाता है, ठीक है। तो ये वायर्स की डिटेल्स यहाँ हो जाती है पूरी। और अब देखिए पॉजिटिव सप्लाई हो गई, सॉरी पॉजिटिव इधर हो गई हमारी, नेगेटिव इधर हो गई, नेगेटिव का बेस, उसके बाद से यहाँ पे ये फीडबैक की लाइन है तो यहाँ फीडबैक जुड़ जाता है। और फीडबैक के साथ ही हमारा देखिए दोनों जो हमारे एक तरह से वीआई का काम करते हैं वो यहाँ लगे होते हैं। उसके साथ ही अब हमारा फिर पॉजिटिव का बेस और ये पॉजिटिव लाइन इस तरह से पूरा हो जाता है। तो यहाँ आप लोग देख रहे हैं कि ये हमारा फीडबैक वाली लाइन होती है यहाँ जुड़ी हुई, आगे चली जाती है। तो इसी से हमारा एक सिग्नल का वायर निकलता है जो कि हमारे यहाँ बी मीटर के सिग्नल वाले पॉइंट पे जोड़ दिया जाता है। ये जुड़ के नहीं आता है, आप लोगों को लगाना पड़ता है, तब जाके हमारा बी मीटर स्टार्ट होता है ये। तो आप लोगों को ये ध्यान रखिए। और एक बार इधर देख लेते हैं कि हमारी जहाँ माइनस सप्लाई होती है और उस तरफ हमारा जो ट्रांजिस्टर लगा रहेगा वो ए नौ सौ चालीस रहता है और नीचे वाला जो है वो बीस तिहत्तर रहता है। तो बीस तिहत्तर की तरफ हमारी जो होगी वो पॉजिटिव सप्लाई होगी। तो यहाँ आपको जो दिख रही है ये पॉजिटिव है, तो यहाँ बीस तिहत्तर लगा हुआ है हमारा और इस तरह जगह जो माइनस सप्लाई है ये नौ सौ चालीस ट्रांजिस्टर यहाँ लगा हुआ है, जैसा कि बता दिया था। तो मेरे हिसाब से आप लोग समझ गए होंगे कि इसकी wiring कैसे होती है, कैसे क्या करना है। इसका वीडियो चैनल पे एनिमेशन में बना रखा था हमने, यहाँ प्रैक्टिकली दिखा दिया है आप आज आप लोगों को कि किस तरह से हम वायर अप कर सकते हैं और चल के भी दे रहा है। तो ये सिर्फ आज का वीडियो है, मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, अपना ख्याल रखिए।